करेंगे वारा नसी की ग्यान व्यापी मस्जित केस से जुड़ी बड़ी खबर आपको बता दें आज इस केस के अंदर वीडियो ग्राफी होने जा रही है जिसको लेकर पुर्शासंग पूरी तरह अलट है तो ये बड़ी खबार वारानसी से ग्यान व्यापी मस्जित के केस मामले में आज वीडियोग्राफी होगी ग्यान व्यापी मस्जित शिंगार गौरी मंदिर मामले में होगी ये वीडियोग्राफी वीडियोग्राफी को लेकर आमने सामने दौन पक्ष हैं पक्षों में तनाव को लेकर सुरक्षा एजंसिया भी अलट है मुस्लिम पक्ष के वकी ने का है कि मस्जिद की वीडियो ग्राफी को नहीं दिया है कोटने आदेश लेकिन आज आपको बता दें इस मसले पर दो पर तीन वजे ग्यान व्यापी जो मस्जिद केस है उसमें पर प्रदेश सरकार कमिशनेट पुलिस द्वारा पत्रावली में लिखे दिया जा चुका है कि मैं आपने पर पुलिस सहायता वल दूँगा और इसका अनुपाला नहीं को कराना काम है वो खुद वो खुद उन्होंने जो अप्लिकेशन दिया है कि उनके प्लेंड के मुटाब उनका खुद का यह कहना है जो माह सिंगार गोरी की मूर्ती है वो ग्यान वापी मस्जिद के पस्तिमी दीवाल के बाहर की तरफ है इस पस्त रूप से मंद्ध मस्जिद के अंदर नहीं है यह जाने यह उती फिदियो ग्राफिक राने के लिए कोड़ने कोई आर्डर ग्या नहीं है यह इसे खबर पर हमारे हम दिन है और यही कारण है कि जो यहां की पुलीस है चाहे वो इंटलीजेंस एजेंसिया हो वो सभी बिल्कुल सक्री हो चुकी है और स्रिंगार गौरी ग्यानवापी मस्जिद का यह मसला यह पूराना मसला नहीं है लगबग आठ महिने से चला आ रहा है और आज सुकी इसकी विडियोग्राफी कराई जानी है और हिंदू और मुस्लिम दोनों पक्षकार जो है आमने सामने हैं दोनों के अपने अपने तर्क हैं और हमने दिखाया भी कि किस तरह से जो ग्यानवापी मस्जिद के पक्षकार वकील है अभाय यादा उनों उनका क्या कहना है और जो हिंदू पक्ष के वकील है सुधीव त्रिपाठी उन्होंने क्या कहा था लेकिन यह तस्वीरे आप देखिए कि यही वो ग्यानवापी मस्जिद है इसके पूरे चारों तरब ज ग्यानवापी मस्जिद का मसला अलग है यह दूसरा केस है और एक केस और है जिसकी सुनवाई 10 माई को होई है लेकिन आज 6 माई है शुक्रवार का दिन है और या आज यहां पर वीडियोग्राफी कराई जाने है दोनों पक्ष के एक एक वकील के साथ तो 36 सदस्री कमेटी ह जो वीडियोग्राफी करेगी अंदर जाकर और यह जो समय मुकर्रर की गई है वो लगबग दोपहर तीन बजे का समय मुकर्रर किया गया है जहां से लोग इंट्री करेंगे और जाकर अंदर वीडियोग्राफी करेंगे लेकिन वीडियोग्राफी को लेकर भी बड़ा सवा बाद है जैपाल हम आप से आगे भी अपडेट लेते रहेंगे क्योंकि लगाता है हम लोगों को खबरे दिखा रहे हैं और सुबा की राम-राम चल रहा है नौइडा स्टेडियम से